प्रिय दर्शकों नमस्कार, हाजिर हूं। जैसा कि आप जानते हैं, मैं हमेशा ही विवाह में आ रही अड़चनों को दूर करने के कारगर उपाय लेकर के आपके सामने उपस्थित रहता हूं। आज भी मैं एक ऐसा ही रामबाण उपाय लेकर के आपके सामने आया हूं, जिसको करने से आपके विवाह में हो रहा विलंब, आ रही अड़चने सब दूर हो जाएंगी और जल्द से जल्द विवाह का योग बन जाएगा। प्रिय दर्शकों, ये उपाय जो मैं आपको बताने वाला हूं, ये उपाय आपने अमावस्या के दिन करना है। ये तो आप जानते ही हैं, ज्येष्ठ अमावस्या 30 मई 2022 सोमवार के दिन आ रही है। सोमवार के दिन अमावस्या होने के कारण ये सोमवती अमावस्या के नाम से भी जानी जाती है। जब भी सोमवती अमावस्या आती है तो इस दिन एक प्रबल योग बनता है, एक अद्भुत योग बनता है। इस अद्भुत योग में किया गया कोई भी उपाय बहुत ही जल्द फलीभूत होता है और उसका जो शुभ फल है, उसका जो रिजल्ट है, वो बहुत जल्द हमें देखने को मिलता है। विवाह को लेकर के चाहे कितनी भी बड़ी समस्या आपके जीवन में चल रही हो, आपकी बातें चलती हों लेकिन शादी में कन्वर्ट नहीं हो पा रही हो, या रिश्ता आना बंद हो गया हो, या रिश्ते आते हो एंड में जाकर के बिगड़ जा रहे हो, या फिर आपको अपने अनुकूल कोई भी रिश्ता नहीं मिल रहा हो, जैसा आप चाहते हैं वैसा रिश्ता आपका नहीं आ रहा हो, आपकी उम्र 25 साल हो चुकी हो, 28 साल हो चुकी हो, 30 क्रॉस आप कर चुके हो, चाहे आप 35 साल के भी क्यों न हो चुके हों, यदि ये उपाय आप अमावस्या के दिन करते हैं तो विवाह से जुड़ी हुई सारी समस्याओं से आपको छुटकारा मिल जाएगा। ये उपाय कोई भी कर सकता है, बच्चे खुद भी कर सकते हैं, बच्चों के माता-पिता भी कर सकते हैं, बच्चों के बहन भाई भी कर सकते हैं और विवाह में आ रही अड़चनों को दूर कर सकते हैं। प्रिय दर्शकों, कार्यक्रम को आगे लेकर के चलूं इससे पहले आपसे निवेदन करना चाहूंगा, यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, ताकि हमारी आने वाली जो नई वीडियो हैं उनका नोटिफिकेशन आपको मिल सके और वो वीडियो आप आसानी से देख पाएं। तो प्रिय दर्शकों, अब आप उपाय सुन लीजिए, इसको थोड़ा सा ध्यान से सुन लीजिए, क्योंकि जो विधि विधान नियम तरीका मैं आपको बताने वाला हूं उसी तरीके से आपने ये उपाय करना है, तब जाकर के इस उपाय का जो शुभ फल है वो 100% देखने को मिलेगा। नहीं तो बाद में आप कहेंगे कि सर आपने अमावस्या का उपाय हमें बताया था, उसका लाभ हमें मिला नहीं। यदि आप विधि विधान से करते हैं, जो मैं तरीका बता रहा हूं इसी तरीके से यदि आप करेंगे, आप इस वीडियो को ध्यान से सुनेंगे और इसको नोट करेंगे तो अवश्य ही आपको इसका लाभ देखने को मिलेगा। ये जो उपाय मैं आपको बता रहा हूं, ये उपाय आपने अमावस्या के दिन सुबह के समय करना है। और ये उपाय करने के लिए आपके पास सामग्री क्या होनी चाहिए उसको आप ध्यान से सुन लीजिए। आप एक थाली ले लीजिए, कोई भी थाली हो, उस थाली में आप 2 जनेऊ रख लीजिए, यज्ञोपवीत। उसके बाद 4 सफेद फूल आप उसमें रख लीजिए।
उसके बाद इसमें मिठाई रख लीजिए। आप पेड़े रख सकते हैं, आप बर्फी रख सकते हैं। सफेद रंग की मिठाई होनी चाहिए, जोड़े में होने चाहिए। यदि आप पेड़ा रख रहे हैं तो दो पेड़े रख लीजिए, यदि बर्फी रख रहे हैं तो दो बर्फी रख लीजिए। यदि पेड़ा और बर्फी आप नहीं रख रहे हैं तो फिर आप दो पतासे रख लीजिए। दो पतासे भी आप रख सकते हैं, लेकिन साबुत होने चाहिए, टूटे हुए नहीं होने चाहिए। साथ में दो लौंग, दो इलायची आपने रखनी है और साथ में एक कच्चा सूत आपने ले लेना है। कच्चा सूत आप बाजार में जाओगे, जहां पूजा का सामान मिलता है वहां से आपको आसानी से मिल जाएगा, तो कच्चा सूत भी आपने ले लेना है। एक लेना है देसी घी का दीपक। देसी घी का दीपक मिट्टी का हो सकता है, वो आप ले सकते हैं। उसके बाद आपने स्टील का लोटा ले लेना है। स्टील के लोटे में सबसे पहले गंगा जल डालना है, उसके बाद उसको शुद्ध जल से भर लेना है। उसके बाद थोड़ा सा दूध उसमें डालना है, एक चुटकी हल्दी की उसमें डाल लेनी है और एक चुटकी काले तिल उसमें डाल लेने हैं और थोड़ा सा मीठा भी उसमें आपने डाल लेना है। ये चीज़ें आप लोटे में डाल लीजिए और ये सारा सामान लेकर के सुबह सुबह आप पीपल के नीचे जाइए। यदि पीपल के नीचे शिवलिंग स्थापित किया गया हो तो फिर सोने पे सुहागा है, अर्थात बहुत ही अच्छा है। यदि शिवलिंग स्थापित नहीं किया गया है तो भी कोई बात नहीं, आप पीपल के नीचे चले जाइए। पीपल के नीचे जाकर के सबसे पहले ये जो लोटे में आप जल ले रहे हैं, इस लोटे के जल को पीपल की जड़ में छोड़ दीजिए। ये सारी चीजें जो मिला रखी हैं आपने, ये सारी पीपल की जड़ में आप छोड़ दीजिए। उसके बाद ये जो दीपक, देसी घी का दीपक है, इसको आप पीपल की जड़ में रख करके प्रज्वलित कर दीजिए, इसको जला दीजिए। ये जो दीपक है इसका मुख दक्षिण दिशा की तरफ होना चाहिए और आपने भी दक्षिण दिशा की तरफ मुख करके ही बैठना है। दक्षिण दिशा की तरफ आपने मुख करके बैठना है, इस बात का विशेष ध्यान आपने रखना है। इसके बाद ये जो यज्ञोपवीत हैं ये पीपल की जड़ में छोड़ दीजिए। ये जो चार फूल हैं ये भी पीपल की जड़ में छोड़ दीजिए। ध्यान करना है पीपल जी महाराज का, विष्णु भगवान का, शंकर भगवान का, ब्रह्मा जी का और अपने पितृ देवताओं का। क्योंकि जो पीपल होता है, पीपल में विष्णु भगवान, ब्रह्मा जी एवं शंकर भगवान का निवास होता है और साथ ही हमारे पितरों का भी निवास होता है। तो इन सब का आपने ध्यान करना है और ये सारी चीजें पीपल की जड़ में छोड़ देनी है। अब बारी आती है मिठाई की।
आप पीपल से एक पत्ता तोड़ लीजिए। पत्ता बिल्कुल साफ सुथरा होना चाहिए, कटा फटा किसी भी प्रकार का छेद उसमें नहीं होना चाहिए। एक पीपल का पत्ता आप तोड़ लीजिए, उसको धो लीजिए और उस पीपल के पत्ते पर ये मिठाई आप रख दीजिए। यदि आप पेड़ा बर्फी लेकर के आए हैं तो ये पेड़ा बर्फी आप पीपल के पत्ते पर रख दीजिए। नहीं, यदि आप दो पतासे लेकर के आए हैं तो दो पतासे आप पीपल के पत्ते पर रख दीजिए। साथ ही साथ ये जो लौंग इलायची हैं, दो लौंग और दो इलायची, ये भी पीपल के पत्ते पर रख दीजिए। और ये पीपल का पत्ता पीपल की जड़ में उधर ही जहां सारी सामग्री आपने रखी है उधर ही रख दीजिए। और हाथ जोड़ करके प्रार्थना कीजिए कि हे पितर जी महाराज, हे वासुदेव भगवान, हे शिवशंकर भगवान, हे ब्रह्मा जी, हे पीपल महाराज, मेरे बेटे या बेटी की शादी में जो भी विलंब हो रहा है, जो भी विघ्न आ रहा है, उसे दूर करें। और ये जो सामग्री हमने आपको दी है आप इसको ग्रहण करें और हमें शुभ आशीर्वाद प्रदान करें। ऐसा अपने मन में विचार करना है। आप मन ही मन ऐसा विचार कर सकते हैं। ये सारी सामग्री आपने पीपल की जड़ों में छोड़ दी। इसके बाद ये जो कच्चा सूत आप लेकर के आए हैं, इसके साथ आपने पीपल की फेरी लगानी है। यदि हो सके तो आप 108 फेरी लगा दीजिए। 108 फेरी आप लगा दीजिए। ये जो कच्चा सूत है, एक बार पीपल के तने को बांध दीजिए, उसके बाद ये चलता रहेगा, आप घूमते रहिए, ये पीपल के तने पर लिपटता रहेगा और आप घूमते रहिए। 108 फेरी आप लगा दीजिए यदि हो सके तो। और जब आप फेरी लगा रहे हैं, ओम नमो भगवते वासुदेवाय, ओम नमो भगवते वासुदेवाय, ओम नमो भगवते वासुदेवाय, इस मंत्र का जाप आप करते रहिए। यदि आप 108 फेरी नहीं लगा सकते हैं तो फिर कम से कम 21 फेरी तो आप लगा दीजिए। आप 11 फेरी भी लगा सकते हैं। अब कई बार होता क्या है कि पीपल ऐसी जगह पर होता है कि वहां पर फेरी लगाना संभव नहीं है, पीपल के चारों तरफ घूमना संभव नहीं है, तो फिर ऐसे में आप अपनी ही परिक्रमा कर सकते हैं। एक जगह खड़े होकर के ये सारी सामग्री अर्पण करने के बाद आप एक जगह खड़े हो जाइए और घूम जाइए, अपनी ही परिक्रमा कर लीजिए। यदि आप अपनी ही परिक्रमा कर रहे हैं तो उस समय आप केवल 7 ही परिक्रमा कीजिए बस। यदि खुद की परिक्रमा आप कर रहे हैं तो 7 ही परिक्रमा करनी है। यदि पीपल की परिक्रमा करना संभव है तो फिर आप कम से कम 11 21 तो कीजिए, हो सके तो 108 कीजिए। यदि 108 नहीं कर सकते तो 11 21 आप जरूर कीजिए। बस ये परिक्रमा करने के बाद आपने अपने घर आ जाना है। प्रिय दर्शकों, सोमवती अमावस्या है। यदि जन्म कुंडली में पितृदोष की वजह से शादी में अड़चन आ रही है, काल सर्प दोष की वजह से शादी में अड़चन आ रही है, शनि ग्रह की वजह से शादी में अड़चन आ रही है, तो ये अड़चने दूर हो जाएंगी। क्योंकि सोमवती अमावस्या को एक ऐसा संयोग बनता है, एक ऐसा मुहूर्त बनता है, इसमें किया गया कोई भी कार्य बहुत ही जल्द फलीभूत होता है और उसका जो प्रभाव है वो बहुत जल्द आपको देखने को मिलता है।
जो सोमवती अमावस्या है इसका हिंदू धर्म में बहुत ही महत्व है। यदि आप पर पितृदोष बना हुआ है, पितृदोष की वजह से आपके रिश्ते नहीं हो रहे हैं, या फिर पितृदोष की वजह से और भी आपके जीवन में बहुत बड़ी समस्याएं आ रही हैं, तो वो सब दूर हो जाएंगी ये उपाय करने से। क्योंकि इसके करने से जो पितृदोष आप पर लगा है उस पितृदोष की शांति होने के चांस बन जाते हैं। वो पितृदोष शांत हो जाता है और आपके रास्ते खुल जाते हैं। तो फिर दर्शकों, मैंने बड़े ही आसान तरीके से आपको समझाने की, बताने की कोशिश की है और आशा भी करता हूं कि आपको समझ में आ गया होगा। फिर भी यदि कोई चीज़ आपको समझ में नहीं आई है तो फिर कमेंट बॉक्स के सहारे आप मुझसे पूछ सकते हैं, मैं रिप्लाई देने की पूरी पूरी कोशिश करूंगा। प्रिय दर्शकों, यदि आप अपने बच्चे की जन्म कुंडली का विश्लेषण मुझसे करवाना चाहते हैं तो फिर स्क्रीन पर दिए गए नंबरों से आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं। स्क्रीन पर दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर आप अपने बच्चे की date of birth, birth time, birth place आप मेरे पास भेज सकते हैं और जन्म कुंडली का सटीक विश्लेषण मुझसे करवा सकते हैं। प्रिय दर्शकों, यदि कार्यक्रम आपको अच्छा लगे तो आप वीडियो को लाइक करें, शेयर करें एवं कमेंट भी करें। प्रिय दर्शकों, एक शिकायत मेरी आपसे, आप वीडियो को पूरा नहीं देखते हैं। आप वीडियो स्टार्ट करते हैं, बस आपको नंबर दिख गया और आप उसी समय मेरे पास कॉल कर लेते हैं। आप वीडियो को पूरी नहीं देखते हैं, अधूरी जानकारी लेकर के आप मेरे पास कॉल करते हैं, फिर मैंने आपको बताना पड़ता है, समझाना पड़ता है। यदि आप वीडियो को पूरी देखें तो आपको कॉल करने की आवश्यकता ही नहीं होगी, आप समझ जाएंगे, क्योंकि इतने आसान तरीके से मैं प्रत्येक वीडियो में बताता हूं। तो आप वीडियो को पूरी देख लिया करो। फिर भी यदि कोई चीज़ समझ में ना आए तो आप उस समय मेरे पास कॉल किया करो। ऐसी कोई बड़ी बात या ऐसे बहुत ज़्यादा कठिन शब्द का मैं प्रयोग नहीं करता हूं कि जो आपको समझ में ना आए। बड़े ही आसान तरीके से एक एक बात आपको समझाने की हमेशा ही मैं कोशिश करता हूं। लेकिन समस्या यहां है कि आप वीडियो पूरी नहीं देखते हैं और उससे पहले ही मेरे पास कॉल कर लेते हैं, इसलिए आपको चीज़ें समझ में नहीं आती हैं। तो प्रिय दर्शकों, आज के लिए बस इतना ही। कल फिर मिलेंगे, तब तक के लिए नमस्कार।